गुड इवनिंग दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे Bharat k patthar। क्योंकि हम Bharat k patthar इसलिए पढ़ना पड़ रहे हैं कि हम, हमारा जो मेन उद्देश्य Bharat की जो श्रेणियाँ हैं, है ना, वो पहाड़ियाँ हैं, उनका अध्ययन करने के लिए सबसे पहले हमें Bharat ka patthar जानना बहुत ज़रूरी है। जैसे हम देखेंगे यहाँ पे, तो हमें अगर इस, इस स्लाइड से हमें काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है कि हमारे पठार जो शुरू होते हैं वो कहाँ से होते हैं, हमारे प्रायद्वीपीय पठार, है ना, तो जहाँ से प्रायद्वीपीय, अ, पट-, Bharat, Bharat का प्रायद्वीपीय एरिया है वहाँ हमारे पठार देखने को मिलते हैं। क्योंकि ये वाला एरिया तो हमारा हिमालय क्षेत्र आ जाता है ना, क्योंकि ये मीजो की पहाड़ियाँ, डपला, ये सारी हमारी पहाड़ियाँ हैं यहाँ पे। तो हम पठार का डिस्कस करेंगे कहाँ से, ये हमारा मध्य प्रदेश वाला एरिया, उत्तर प्रदेश, बिहार, और ये आपका यहाँ पे कुछ एरिया आपका पूरी Bharat का लेंगे और ये पूरी प्रायद्वीपीय पठार के डिस्कस करेंगे। तो इस तरह से हम पठारों का अध्ययन करेंगे पहले, उसके बाद में इसको डिस्कस करेंगे। इससे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिल रहा होगा कि आपकी जितनी भी पहाड़ियाँ हैं इस डायग्राम में शो हो चुकी है। तो हम बगैर टाइम वेस्ट किए पठार शुरू कर रहे हैं। चूँकि पठारों का निर्माण हुआ कैसे है, किस तरह से, पहले इसका अध्ययन करेंगे हम लोग। आज से लगभग 200 मिलियन वर्ष पहले पेंजिया का दो भागों में विभाजन हो गया था। क्योंकि ये जो पू-, पूरी पृथ्वी है इसको क्या नाम दिया गया था, पेंजिया, जिसमें कोई भी हमारा ना देश था, ना प्रदेश था, ना आइलैंड था, ना कुछ भी नहीं था। ओनली यहाँ पे अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड, है ना, ये इसके दो भाग थे। तो हम ये भी देखेंगे कि हमारा जो Bharat है, प्रायद्वीपीय Bharat किसका भाग है, ये क्वेश्चन आ चुका है, है ना। वैसे मध्य प्रदेश में आया था, पीएससी में आया था कि जो मध्य प्रदेश का जो भाग है वो किस लैंड का भाग है, अंगारा लैंड का या गोंडवाना लैंड का, है ना। तो ये क्वेश्चन आ चुका है, इसलिए हमें इसको रखना पड़ा है। तो हम पेंजिया पे फोकस करेंगे। ये पेंजिया है पूरी पृथ्वी, है ना, जब कोई भी हमारा महासागर इसमें निर्मित नहीं था, ना ही हमारा कोई महाद्वीप, है ना, ना द्वीप। कुछ पृथ्वी हमारी इस तरह से थी, देखिए ये, है ना, ये दिख रही होगी आपको, क्योंकि इस तरह से पूरा कचरा था। अभी हम इसको डिस्क्राइब नहीं कर सकते हैं कि कौन सा हमारा एशिया है, कौन सा हमारा अफ्रीका है, कौन सा हमारा उत्तरी अमेरिका है, कौन सा हमारा दक्षिणी अमेरिका है, कौन सा हमारा अंटार्कटिक महाद्वीप है, है ना, कौन सा हमारा हिंद महासागर है, कौन सा प्रशांत महासागर है, ये भी अपने डिसाइड नहीं हो पा रहा है।
तो इस तरह से हमें पृथ्वी पहले थी। ये देखिए पेंजिया, इसको हम पेंजिया नाम दिया हमने यहाँ पे। पैथोलॉन्सा और पैथोलॉन्सा, इधर वाला एरिया जो था पैथोलॉन्सा कहलाता था, है ना। तो हमारा इंडिया कहीं ना कहीं यहाँ फंसा था उस टाइम। देखिए कहाँ फंसा था, इस, इस टाइम था। तो प्रारंभ पृथ्वी का समस्त महाद्वीपीय क्षेत्र एक ही स्थान में था जिसे पेंजिया कहते थे। कहते थे पेंजिया। समस्त प्रायद्वीपीय भाग एक स्थान में होने के कारण समस्त महासागरीय भाग भी एक ही स्थान में था जिसे पैथोलॉन्सा कहते हैं। जो महासागरीय है, हमारे हमारे महासागर भी नहीं थे उस टाइम ना, तो इसको हम क्या बोलते थे, पैथोलॉन्सा। तो ये डेफिनेशन आ सकती है, पैथोलॉन्सा किसे बोलते हैं, पेंजिया में पेंजिया भी आ सकता है ना, क्योंकि Bharat का अगर पढ़ रहे तो Bharat का निर्माण कैसे हमें पता होना चाहिए। नेक्स्ट हमारा आज से लगभग 200 मिलियन वर्ष पूर्व, कब की बात हो रही है, 200 मिलियन वर्ष पूर्व पहले पेंजिया का दो भागों में विभाजन हो गया था। कितने भागों में हो गया था, दो भागों में। देखिए एक तो अंगारा लैंड और दूसरा हमारा गोंडवाना लैंड। 200 मिलियन वर्ष पहले की बात हो रही है यहाँ पे। उत्तरी भाग का नाम अंगारा लैंड था जिसे लॉरेंसिया, ठीक है, जो उत्तर में था, ये उत्तर है हमारा ना, और ये दक्षिण है, तो उत्तर में हमारा अंगारा लैंड, अंगारा लैंड था जिसको लॉरेंसिया कहा गया, और दक्षिणी भाग को गोंडवाना लैंड किया गया। क्या बोला गया, गोंडवाना लैंड, ठीक है। दोनों भागों के बीच के जलीय क्षेत्र को टेथिस सागर का नाम दिया गया। दो ये है ना, टेथिस सागर का निर्माण हुआ था ये, ये देखिए यहाँ पे, है ना, दोनों भागों के बीच का एरिया था ये, गैपिंग थी यहाँ पे, है ना, इसको हमने टेथिस सागर का नाम दिया है। आज से लगभग 120 मिलियन वर्ष पूर्व, ठीक है, अब हम कहाँ जा रहे हैं, 120 मिलियन वर्ष पूर्व की बात कर रहे हैं। पहले गोंडवाना लैंड एवं अंगारा लैंड का भी विभाजन होने लगा। किसका, कि पहले तो क्या दो भागों में जो हमारी पृथ्वी टूटी थी, किसमें, अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड में, ठीक है, और टेथिस सागर का निर्माण हुआ था। उसके बाद क्या हुआ है कि 120 मिलियन वर्ष पहले फिर से यहाँ पे जो अंगारा लैंड भी टूटने लगा और गोंडवाना लैंड भी टूटने लगा, ठीक है, ये कहना चाह रहे हैं। तो अब इसके भाग देख लेते हैं। अंगारा लैंड के भाग कौन कौन से हैं, उत्तरी अमेरिका जो उत्तर में पड़ेगा हमारा, देखिए उत्तरी अमेरिका बोले तो ये देखिए नॉर्थ, नॉर्थ अमेरिका दिख रहा है आपको, ये वाला, ये वाला हिस्सा बोल रही है, ठीक है। यूरोप, यूरोप हम देखेंगे तो देखिए यूरोप जाएंगे हम लोग, ये हमारे Bharat जस्ट एशिया के बाजू में है यूरोप। और एशिया देखिए ये वाला एशिया, ये दिख रहा है एशिया आपको, ये वाला, इसका निर्माण हुआ था, ये कहना चाह रहे हैं, ठीक है। ये इंडिया, इंडिया का टुकड़ा आप इस, इस तरह से देखोगे ऐसे तैर रहा था, मतलब वो किसी से टच नहीं था उस टाइम, समझ रहे हो ना। ये साउथ अमेरिका दिया है यहाँ पे, नॉर्थ अमेरिका दिया है, एशिया है ना। एशिया जब हमारा उस समय में हमारा जो Bharat का भाग था वो मतलब सेपरेट था, यहाँ पे एशिया का भी एरिया नहीं था, ठीक है, ये कहना चाह रहे हैं। अफ्रीका सेपरेट था, अफ्रीका और साउथ अमेरिका एक साथ थे। गोंडवाना लैंड के भाग देख लेते हैं हम लोग, है ना। दक्षिण अमेरिका देखिए, ये साउथ अमेरिका दिख रहा है हमें, ठीक है। अफ्रीका हम देख चुके हैं, अफ्रीका ये है ना। ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया ये देखो बाजू में टुकड़ा पड़ा है ये। और अंटार्कटिका देखिए, अंटार्कटिका ये हमें यहाँ देखने को मिलेगा, ठीक है। आजकल हमें अंटार्कटिका यहाँ मिलता है, ठीक है, इस तरह से मिलेगा। Bharat का प्रायद्वीपीय भाग अफ्रीका महाद्वीप से लगभग 100 मिलियन वर्ष पहले, कब? 100 मिलियन वर्ष पहले लगा था, उत्तर की तरफ गति करने लगा था। कब, कहाँ गति कर रहा था वो? ऊपर की तरफ चढ़ रहा था ये, ये देखिए, ये इस तरह से ऊपर की ओर जा रहा था, ठीक है। देखिए ये है ना, टेथिस सागर हमने बोला ही था आपको, टेथिस सागर बीच में था उस टाइम, क्योंकि हमारा इंडिया इस तरह से था पहले, इंडिया अलग ही भाग था ये, इसमें पाकिस्तान भी आ जाएगा आपका, है ना, कुछ एरिया आपका अफगानिस्तान का भी आ जाएगा इसमें, है ना। तो इस तरह से वो अलग ही तैर रहा था। दोनों तरफ से आने वाली नदियों ने टेथिस सागर में मालवा जमा करती हुई, मलबा जमा, सॉरी मालवा नहीं है ना, मलबा, मलबा होता है ना, चलो जो नदियाँ वदियाँ बहती हुई है उसमें आप देखते हो कि उसमें आपको मलबा जमा हो जाता है, ठीक है, जमा करते हुए तो जैसे ही दोनों प्लेटें, यूरेशियन प्लेट है ना, एवं इंडोनेश-, Indo Australian plate, Eurasian plate है ना, यूरेशियन प्लेट मतलब ये यूरोप की तरफ वाली है ना, ये वाली एरिया बोल रहा हूँ मैं, और इंडोनेशियन प्लेट आपस में टकराई। क्या हुआ? आपस में टकराई है, ये, ये वाली प्लेट यहाँ से खिसक के यहाँ पे चली गई ना, आपस में टकराई। तो टेथिस सागर के मलबा, टेथिस सागर का जो मलबा था सिलवटे फोल्डन होने लगा, मतलब यहाँ जो मलबा था वो क्या पर्वत में निर्माण हो गया, ये कहना चाह रहे हैं, सिंपल सी बात है। फोल्ड होकर ऊपर उठने के कारण ही हिमालय पर्वत का निर्माण हुआ है। किसका? ये देखिए, ये हमारा हिमालय पर्वत है जो कि विश्व की सबसे ऊंची चोटी है, है ना, हिमालय पर्वत, माउंट एवरेस्ट जिसको बोलते हैं। इसके बाद भी हिमाचल के नीचे कुछ निचला भाग पड़ा था, इसके बाद भी हिमाचल के नीचे कुछ निचला भाग पड़ा था, ठीक है। ये देखिए, ये इधर है ना, ये हिमाचल प्रदेश।
निचले हिस्से को दो, दोनों तरफ से आने वाली नदियों ने पाट कर मैदान बना दिया। निचले हिस्से को क्या किया, यहाँ पे जो नदियाँ जिसे हम गंगा, गंगा यमुना नदी जो देखेंगे तो उन्होंने उस भाग को थोड़ा मैदान बना दिया था, ठीक है। उत्तर प्रदेश का मैदान बोलते हैं ना हम लोग। प्रायद्वीपीय क्षेत्र पूरा पठारी क्षेत्र था। कैसा था? पूरा पठारी क्षेत्र था। हम प्रायद्वीपीय क्षेत्र की ही बात करेंगे यहाँ पे, है ना, ये वाला इतने एरिया की बात करेंगे, इसी में पठार देखेंगे। हमारा मेन उद्देश्य यही है आपको समझाने का। तो प्रायद्वीप Bharat हम देखते हैं अभी, प्रायद्वीप Bharat देखिए आपको यहाँ से मिलेगा हमें ये मैदान तो क्षेत्र अलग हो गया आपका, है ना, मैदानी क्षेत्र ये है ना, ये वाला एरिया, ये स्पष्ट यहाँ से हम स्टार्ट करना चाह रहे हैं, है ना। तो ये हमारा पूरा प्रायद्वीपीय Bharat आ गया था ये, ठीक है। इसमें पश्चिमी घाट और ये आपका नीलगिरी पर्वत, ये सारे आपका मिल जाएंगे और आपका ढाका निर्माण करेगा, जिसको प्रायद्वीपीय Bharat बोलते हैं, ठीक है, ये बात। तो हमारा MP एरिया तो आएगा आएगा, है ना। प्रायद्वीप Bharat अनियमित त्रिभुजाकार आकृति का है। कैसी आकृति है, दिख रही है हमें, त्रिभुज के आकार का है। यह Bharat की सबसे पुरानी भूमि है, Bharat की सबसे पुरानी भूमि भी है। प्रायद्वीपीय Bharat का विस्तार कहाँ कहाँ हुआ है, इसको देख लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो प्रायद्वीपीय Bharat का विस्तार देखेंगे हम लोग, विस्तार कहाँ कहाँ है ये देखना चाह रहे हैं। उत्तर पश्चिम, जो उत्तर पश्चिम की बात करें तो ये वाला एरिया है ना, अरावली पर्वत, ये अरावली पर्वत देखने को मिलेगा आपको यहाँ पे, है ना, दिल्ली तक फैला हुआ है ये। पूर्व में देखेंगे, ये देख पूर्व यहाँ पे है ना, ये मिल रहा है आपको पूर्व, ये वाला एरिया बता रहा है। राजमहल की पहाड़ियों तक, कहाँ तक, राजमहल की पहाड़ियों तक मिलेगा यहाँ पे। और पश्चिमी गिरी पहाड़ी, यहाँ पे गिरी पहाड़ी मिलेगा आपको गुजरात में, ठीक है, गिर के पहाड़ी इसको बोलते हैं। दक्षिण में मिलेगा इलायची पहाड़ियाँ, यहाँ पे आपको इलायची पहाड़ी मिलेगी जो कि दक्षिण में मिलेगी। उत्तर पूर्व में शिलांग के Pathar, उत्तर पूर्व में कौन मिलेंगे हमें, शिलांग के Pathar मिलेंगे। उत्तर पूर्व बोले तो ये हमारा यहाँ पे ये वाला एरिया, सॉरी ये वाला एरिया ना, ये वाला एरिया हमें उत्तर पूर्व में शिलांग के Pathar इसी को बोलते हैं, ठीक है। प्रायद्वीप Bharat का कुल क्षेत्रफल 16 लाख वर्ग किलोमीटर है। कितना है? 16 लाख वर्ग किलोमीटर है। प्रायद्वीपीय अगर पूरा क्षेत्रफल देखेंगे हम लोग इसका, प्रायद्वीप Bharat का कितना है, 16 लाख वर्ग किलोमीटर है। प्रायद्वीपीय Bharat की औसत ऊंचाई कितनी है? 600 से 900 मीटर है। इसकी ऊंचाई भी है, कितनी है? 600 से 900 मीटर के आसपास है। प्रायद्वीप Bharat का कोई भी हिस्सा समुद्र से नहीं डूबा है। जो प्रायद्वीप Bharat जो हिस्सा है, कोई भी हिस्सा हमारा समुद्र से नहीं, नहीं डूबा है, समुद्र के अंदर नहीं डूबा है, ये कहना चाह रहे हैं, ठीक है। That's clear. प्रायद्वीप Bharat हो गया। प्रायद्वीप Bharat की ढाल, अब हम ढाल देखेंगे।
उत्तरी भाग का ढाल पूरब की तरफ है। ये उत्तरी भाग, भाग का जो ढाल है वो कब कहाँ है? पूरब की तरफ है। ये वाला एरिया है ना, ये पूरब की तरफ, मतलब इस तरह से ही अगर इधर नदियाँ जो निकलेगी तो वो इधर ही जाएगी, इधर नहीं आएगी। यहाँ पे देखिए, यहाँ से ये हमारी नर्मदा नदी है और ताप्ती नदी है। तो यहाँ पे जो एक टीले टाइप है ना, तो यहाँ क्या होता है, यहाँ सोन नदी भी निकली है, तो सोन नदी इस तरह से जा रही है, है ना, इस तरह बह रही है। और इधर और भी नदी है आपकी, है ना, बेंगा ये सब जा रही है, तो ये, ये इस साइड आएगी। तो यहाँ पे एक ऊंचाई है यहाँ पे, है ना, जो जिसको हम मैकाल श्रेणी बोलते हैं या अमरकंटक की पहाड़ियाँ बोलते हैं, वो ऊंचा है यहाँ पे। तो यहाँ से या तो इधर जाएगी या इधर जाएगी। तो ये एक्चुअली में होता क्या है, यहाँ पे अधिकतर इस साइड जाती है ऐसे नदियाँ, तब नदी ऐसी मिलेगी। नर्मदा व ताप्ती नदी अपवाद स्वरूप पश्चिम बहती है। देखिए नर्मदा नदी ये है आपकी और ताप्ती ये है। तो नर्मदा और ताप्ती के बीच में हम कौन सा पहाड़ देखेंगे? satpuda पर्वत, है ना, स्वरूप दे देंगे, ठीक है। प्रायद्वीप Bharat को पठारों का पठार कहते हैं। क्या बोलते हैं? प्रायद्वीप Bharat को हम क्या बोलते हैं? पठारों का पठार, ठीक है। ऐसा कोई भी क्षेत्र जो तीन तरफ से पानी से घिरा है उसको प्रायद्वीप बोलते हैं। प्रायद्वीप डेफिनेशन क्या है उसकी, कि जैसे यहाँ पे तीनों ओर से देखिए, यहाँ से यहाँ तक ये क्या पूरा पानी से घिरा हुआ है इतना एरिया, तो इसको इसको हम क्या बोल रहे हैं? प्रायद्वीप बोलते हैं। ये इसकी डेफिनेशन हो गई। प्रायद्वीप Bharat k pathar का वर्गीकरण। अब, अब हम हमारा इंपॉर्टेंट है ना पठार, अब हम शुरू करेंगे पठार। तो हमारे पठार स्टार्ट होते हैं यहाँ से, ठीक है। धरातल का ऐसा विशिष्ट स्थल जो अपने आसपास के स्थान से पर्याप्त ऊंचा हो, धरातल का ऐसा हिस्सा जो आसपास के क्षेत्र से ऊंचा हो, उठा हुआ हो, साथ ही साथ जिसका ऊपरी भाग चौड़ा हो, ऊपरी भाग क्या चौड़ा होना चाहिए, है ना, और सपाट हो, पठार कहते हैं उसको। ये डेफिनेशन होगी इसकी। पठारों को लैंड टेबल, क्या लैंड टेबल के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से? लैंड टेबल के नाम से भी जाना जाता है। प्रायद्वीप पठार है हमारे, कौन कौन से पठार हैं इसका अध्ययन करेंगे भी, है ना। अरावली श्रेणी हम देख ही चुके हैं, है ना, मेवाड़ श्रेणी, मालवा पट का पठार, बुंदेलखंड का पठार, Vindhya श्रेणी और satpuda श्रेणी हम देखेंगे, ठीक है। ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका Vindhya और satpuda श्रेणी, ये हमारा MP में ही है, है ना, तो इसको तो अध्ययन करना ही है। बुंदेलखंड भी आपका और मालवा भी। देखिए तो हमारा केंद्रीय उच्च भूमि के अंतर्गत आता है, ओनली हमारा ये दो पठार नहीं आते, बाकी सब MP के अंतर्गत आते हैं, तो हम MP के अंतर्गत इसका अध्ययन करेंगे। पूरी पठार की अगर बात करेंगे हम लोग तो बघेलखंड का पठार, छोटा नागपुर का पठार, राजमहल की पहाड़ियाँ, गड़जात पहाड़ियाँ, महानदी, छत्तीसगढ़ बेसिन और दंडकारण्य, है ना, ये आएंगे पूरी पठार में, पूर्व वाला भाग में। और उत्तरी पठार में आएगा मेघालय का पठार, है ना, जो मेघालय एरिया है हमने देखा था अभी मैप में, ये देखिए ये वाला पठार है ना, ये मेघालय का पठार देखेंगे, ये देखिए हम ये देखेंगे पूरी पठार, है ना, ठीक है।
और दक्कन का पठार देखेंगे, दक्कन का पठार कर्नाटक का पठार और आंध्रा का पठार कहाँ देखेंगे? देखिए ये वाला दक्कन का पठार यहाँ से शुरू होता है। तो हमारा एमपी दक्कन का पठार नहीं है, ये ध्यान रखें, ठीक है। कर्नाटक वाला एरिया और आंध्र वाला, आंध्र प्रदेश वाला एरिया देखेंगे, ठीक है। ये वाला एरिया, ये वाला एरिया देखेंगे और ये वाला एरिया, समझ गए। ये आपका दक्कन के पठार के अंतर्गत आएगा। नेक्स्ट है केंद्रीय उच्च भूमि, पहले हम इसका अध्ययन करेंगे, किसका? केंद्रीय उच्च भूमि का। अरावली पर्वत देखेंगे इसमें, देखिए ये अरावली पर्वत हम पहले देख रही है, ये वाली है ना, ये दिल्ली तक फैली हुई है, हमें पता है। इसका विस्तार उत्तर पूर्व में दिल्ली की, दिल्ली री, रीज से लेकर दक्षिण पश्चिम में गुजरात तक फैला हुआ है। ये कहाँ तक फैला है? गुजरात तक। ये गुजरात लगा आपका है ना, यहाँ तक फैला हुआ है। गुजरात के कहाँ? पालनपुर तक 800 किलोमीटर में फैला हुआ है ये। कहाँ तक? 800 किलोमीटर की एरिया में फैला होगा पालनपुर में, ठीक है। रायसीना पहाड़िया, पहाड़ी जिसमें राष्ट्रपति भवन स्थित है, ये रायसीना पहाड़ी। ये क्वेश्चन भी आ सकता है आपका कि आपका जो राष्ट्रपति भवन है वो कौन सी पहाड़ी में स्थित है? ये रायसीनी पहाड़ी जिसमें राष्ट्रपति भवन स्थित है, इसी का हिस्सा है ये वाला, है ना, इसकी बात कर रही है। अरावली प्राचीनतम मोड़दार अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण है। अरावली क्या है? प्राचीनतम है, सबसे पुराना है, क्योंकि ये पहले प्रायद्वीपीय Bharat का ही भाग था ना, ये अलग से नहीं निर्माण हुआ था। क्योंकि ये वाला एरिया हम ऊपर वाला देखेंगे तो ये हिमालय का पहाड़ है, ये बाद में आपका अवसाद जो मलबा जमा हो गया, इससे आपका हिमालय का निर्माण हो गया यहाँ पे, है ना, ये बताना चाह रहे हैं। यह राजस्थान बंगाल क्षेत्र को केंद्रीय उच्च भूमि से अलग करता है। किससे करता है? राजस्थान और केंद्रीय उच्च भूमि से अलग करता है। कौन? ये आपका अरावली पठार। इसकी उत्पत्ति प्री कैम्बियम काल में हुई थी। कब हुई थी ये? प्री कैम्बियम काल, ठीक है। इसकी अनुमानित आयु लगभग 570 मिलियन वर्ष पुरानी मानी जाती है। कितनी मानी जाती है? सात सौ, सॉरी, पाँच सौ सत्तर मिलियन वर्ष पुरानी मानी जाती है। यह Bharat की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है, पुरानी है, ठीक है। अरावली संरचना पश्चिम Bharat में मुख्य जल विभाजक का कार्य करती है। पश्चिमी Bharat में क्या करती है अरावली की संरचना है, ये जल विभाजक का कार्य भी करती है। तो यहाँ पे जो पहाड़ी है हो जाने से यहाँ पे आपका रेगिस्तान भी है, है ना, यहाँ पानी वानी नहीं है, पता है आपको। जो राजस्थान के मैदान में अपवाह अपवाह क्षेत्र को गंगा के मैदान के अपवाह क्षेत्र से अलग करती है, क्योंकि गंगा हमारी यहीं से निकली है ना, सतोपंथ से, है ना, और यहाँ से भागीरथी निकली है उत्तराखंड से ना। तो ये यहाँ, यहाँ अरावली पर्वत, पर्वत आ जाने के कारण ये सिंध नदी तो यहाँ से निकली है तो यहाँ चली जाती है, लेकिन ये इस साइड नहीं जा पाती है और इस साइड बहना शुरू कर देती है, ठीक है, यही कारण है।
अफवाह क्षेत्र हम देख चुके हैं, उसको ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। आप देख लीजिए हमारा लास्ट लेक्चर जो गंगा अफवाह तंत्र है वो काफ़ी समझ में आएगा आपको। नेक्स्ट है अरावली का ही कुछ भाग है। अरावली पर्वत श्रृंखला पूर्व में अपेक्षाकृत अधिक वर्षा वाले क्षेत्र को पश्चिम के शुष्क व अर्ध शुष्क वाले क्षेत्रों से अलग करती है। इसमें वर्षा का भी बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, है ना। अरावली पर्वत श्रृंखला क्या करना चाहिए, पूर्व में जो पूर्व है ना, ये ये पूर्व एरिया आ गया इसका, है ना। तो यहाँ पे क्या करिए, अपेक्षाकृत वर्षा वाले क्षेत्र से को पश्चिमी शुष्क एवं अर्ध शुष्क वाले क्षेत्र से अलग करती है। तो यहाँ पे इस साइड इस साइड वर्षा कम होती है, इस साइड ना, क्योंकि मानसून हमारा कहाँ से घुसता है, केरल से घुसता है, केरल से घुसता है, ये इस किनारे जाता है और ऐसे ऐसे जाके ऐसे उड़ जाता है। तो अरावली पर्वत श्रेणी यहाँ आ जाती है, जिसके कारण ये वाला पच्चीस पश्चिम वाला एरिया आपका सूखा पड़ जाता है, रेगिस्तान वाला एरिया, ठीक है। ये करना है। हम वर्षा वाला मौसम वाला हमने एक लेक्चर यहाँ पे दिया था, वो बहुत अच्छा था, आप देखिए उसको, जिससे काफ़ी कुछ मिलेगा सीखने को आपको। यहाँ से निकलने वाली लूनी नदी, अब यहाँ से एक लूनी नदी भी निकली है, है ना। राजस्थान के बंगाल एवं थार मरुस्थल से होते हुए गुजरात के कच्छ रण में विलीन हो जाती है। यहाँ से एक नदी निकलती है जो यहाँ गुजरात में ही विलीन हो जाती है, है ना, मिलती नहीं है, वो कहाँ जा रही है पता नहीं चलता है। तो ऐसा लगता है कि वहाँ पे नदी मतलब गायब हो गई है, ठीक है, लूनी नदी। इस कारण इसको अंत स्थलीय नदी भी कहते हैं। वो राजस्थान की नदी है लूनी नदी, है ना, तो राजस्थान में बहती है, उसके बाद गुजरात जाके वो विलीन हो जाती है। लूनी नदी को साल्ट नदी के नाम से भी जाना जाता है। कैसे जाना जाता है? साल्ट नदी के नाम से जाना जाता है। जवाई व सुकरी नदी अरावली से निकटवर्ती है, जो कि लूनी नदी के प्रमुख सहायक नदियां हैं। कौन सी नदी है आपकी? जवाई और सुकरी नदी अरावली से निकलती है, जो कि लूनी नदी की सहायक नदियां हैं। सहायक नदी अगर पूछी जा सकती है कि आपकी लूनी नदी की सहायक नदियाँ कौन कौन सी है, तो जवारी और सुकरी, ठीक है, ये याद रखें। यहाँ पर तांबा, ठीक है, यहाँ पर तांबा, सीसा, जस्ता, अभ्रक, चूना पत्थर आदि खनिज तत्वों की भंडारण पाए जाते हैं। कहाँ पे? राजस्थान में। राजस्थान में हम देखेंगे तो अभी खनिज वनिज पढ़ेंगे तो उस टाइम बताएंगे आपको कि चांदी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, चांदी चांदी वहाँ पे, ठीक है। और सोना कहाँ है आपका पता ही आपको, सोना आपका कर्नाटक में पाया जाएगा, है ना। और हीरा, हीरा की तमन्ना है कि पन्ना हमें मिल जाए, तो हम पन्ना जाएंगे, भांडेर श्रेणी की जो चट्टानें हैं Vindhya क्रम की, वहाँ पे मिलेगा हमें, ठीक है। वो बाद में डिस्कस करेंगे जब हमारा खनिज वाला पार्ट आएगा तो उसको डिटेल में करेंगे। यह यहाँ पर तांबा सीसा ये हो चुका हमारा। अरावली का सर्वोच्च शिखर गुरु शिखर है। क्या है? अरावली का जो सर्वोच्च शिखर है अरावली का ना, यहाँ पर सर्वोच्च चोटी कौन सी है? गुरु शिखर है, जो कि आबू पहाड़ी राजस्थान में स्थित है। कहाँ पे है? आबू पहाड़ी राजस्थान में स्थित है। यही प्रसिद्ध दिलवाड़ा जैन मंदिर भी है, ठीक है। यहाँ पे कौन सा एक प्रसिद्ध मंदिर है जो क्या है? दिलवाड़ा जैन मंदिर है।
ठीक है, नेक्स्ट चले। केंद्रीय उच्च भूमि का हिस्सा हम देखते हैं फिर भी। मेवाड़ का पठार, किसका पठार? मेवाड़ का पठार। मेवाड़ के पठार का विस्तार राजस्थान व मध्य प्रदेश में है। ठीक है, मेवाड़ के पठार का विस्तार कहाँ पे है? राजस्थान और मध्य प्रदेश में है। यही वाला देखिए मेवाड़ लिखा है यहाँ पे, ये मालवा का पठार से लगा हुआ है, यही वाला एरिया। यह अरावली पर्वत को मालवा के पठार से अलग करती है। ये बीच में है ना, तो अलग करेगा वो तो सवाल ही नहीं उठता। मेवाड़ का पठार अरावली से निकलने वाली बनास नदी, जो कि आपकी झाबुआ जिले में बहती है, है ना, और आपकी कहाँ मिल जाती है? एक चंबल में चली जाती है, सब सुना है, और आपका वहाँ पे माही नदी है उससे भी मिल जाती है बनास नदी। ठीक है, अफवाह क्षेत्र है, वैसे चंबल में मिलती है और यमुना की सहायक नदी में मिल जाती है चंबल नदी। ठीक है, बनास नदी चंबल नदी की महत्वपूर्ण सहायक नदी है। ठीक है, किसकी नदी है? बनास नदी जो है आपकी, बनास नदी ओनली कहाँ मिलेगी आपकी? झाबुआ जिले में। तो आपका झाबुआ भी याद हो गया आपको कि झाबुआ जिले से कौन सी नदी निकलती है? बनास नदी, और आपके चंबल वाले क्षेत्र में जाके चंबल नदी से मिल जाती है। ठीक है, मेवाड़ के पठार को राजस्थान उच्च भूमि के नाम से जाना जाता है। राजस्थान उच्च भूमि के नाम से जाना जाता है इसको। यहाँ पर काली मिट्टी पाई जाती है। कौन सी मिट्टी पाई जाती है? काली, क्योंकि मालवा में तो काली मिट्टी भरपूर मात्रा में पाई जाती है ना। ठीक है, तो मालवा का पठार लगा हुआ तो सवाल ही नहीं उठता है, मालवा में काली मिट्टी पाई जाती है, जिस कारण से कपास, चना, दलहन, तिलहन आदि फसलों का काफ़ी ज़्यादा उत्पादन होता है यहाँ पे। ठीक है, अच्छा उत्पादन होता है यहाँ पे। मालवा का पठार। अब हम चलते हैं हमारे एमपी में। ठीक है, इसका विस्तार पश्चिम में मेवाड़ के पठार से पूर्व में बघेलखंड व बुंदेलखंड के पठार तक है। ठीक है, इसका कहाँ तक विस्तार है आपका? पश्चिम से हम स्टार्ट करेंगे कहाँ से? ये देखिए, ये वाला, ये ऐसा दिख रहा है आपको, ये वाला आपको हम एमपी में बहुत बहुत डिटेल में इसको समझाया है आपको, तो उसको थोड़ा अब लेक्चर देख ले पुराने वाले तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि इसमें हम इंक्लूड करेंगे तो हमारा लेक्चर काफ़ी बड़ा हो जाएगा और आप लोग बोर हो जाओगे। तो उसका अलग से हमने सेपरेट लेक्चर बनाया है, उसको आप देखिए। Vindhya पर्वत श्रेणी मालवा के पठार में स्थित है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और हर बार एक न एक क्वेश्चन Vindhya श्रेणी या आपकी satpuda श्रेणी से आता है, तो उसका अध्ययन जरूर करें आप। मालवा का पठार मध्य प्रदेश और राजस्थान में फैला हुआ है। ठीक है, कहाँ फैला हुआ है? मध्य प्रदेश और राजस्थान में फैला हुआ है। मालवा का पठार का ढाल उत्तरी गंगा नदी तंत्र की तरफ है। किधर है? ये देखिए ना, तो गंगा नदी की तरफ से यहाँ पे क्या होता है एक्चुअली, एक्चुअली में हम एमपी का नक्शा बना ही देते आपको ना, बैठा ऊँट है ना, इस तरह से ये, ये पूरा आपका राजस्थान से भी आएगा, तो इस तरह से आपका बना हुआ है। तो यहाँ पे क्या अक्सर होता है कि यहाँ से मालवा से जो नदियाँ निकलती है अधिकतर वो चंबल नदी में जाके मिल जाती है इस तरह से। ठीक है, ये कहना चाह रहे हैं। तो ज़्यादा ढाल किधर है? वो उत्तर गंगा नदी की तरफ है। तो आप गंगा नदी अपवाह तंत्र भी इसको बोलते हैं, है ना। चंबल हुई हमारी, बेतवा नदी हुई है ना, चंबल, बेतवा, सिंध, सिपरा, है ना।
काली सिंध, पार्वती, ये सब सारी नदियाँ हमारी कहाँ उत्तर की तरफ बहती है, इसलिए गंगा नदी अपर तंत्र केन नदी भी हमारी है। मालवा का पठार दरारी उद्भेदन से निकलने के क्षारी लावा में निर्मित करती है, ठीक है। सारी सारी लावा, क्षारी लावा, सॉरी ना, क्षारी लावा, इसमें सिलिका की मात्रा कम होती है, सिलिका की मात्रा कम जाती है, जिस कारण से लावा पतला होता है और अधिक दूरी तक फैला जा, फैल जाता है। अधिक दूरी तक फैलने के कारण ढाल कम हो जाती है, ठीक है। अम्लीयता देखते हैं, अम्लीय लावा, इसमें सिलिका की मात्रा ज़्यादा होती है, कितनी होती है? ज़्यादा होती है, जिस कारण से लावा गाढ़ा होता है और कम दूरी तक फैलता है, जिस कारण से ढाल ज़्यादा होती है। That's clear. Malwa का पठार, ठीक है, लावा निर्मित बेसाल्ट, लावा निर्मित बेसाल्ट चट्टाने के अपक्षय के कारण काली मृदा का विकास हुआ है। यहाँ पे क्या हुआ है, बेसाल्ट चट्टानों का, बेसाल्ट चट्टाने है ना, तो अपक्षय हुआ है उनका, तो इस कारण यहाँ पे काली मिट्टी का निर्माण हुआ है, ये कहना चाह रहे हैं। काली मिट्टी कपास के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। कपास और सोयाबीन तो यहाँ पे भरपूर मात्रा में पाया जाता है। और हम गुजरात, अभी गुजरात हो गया वैसे, पहले हम सोयाबीन प्रदेश भी बोलते थे मध्य प्रदेश को, ठीक है, सोया प्रदेश इसको बोलते थे, लेकिन अब जग गया है तो अब इतना ज़्यादा नहीं होता है सोयाबीन, लेकिन अभी भी होता है, है ना। तो यदि आपका गुजरात ऑप्शन में नहीं हो तो आपको मध्य प्रदेश ही लगाना है। एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम, पोटास, आयरन की अधिकता होती है। किसकी? एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम, पोटास और आयरन की यहाँ बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। नाइट्रोजन फास्फोरस की कमी होती है यहाँ पे, नाइट्रोजन फास्फोरस नहीं पाया जाता है यहाँ पे, तो यूरिया खाद ज़्यादा लगेगा यहाँ पे, है ना, ये ध्यान रखें। नाइट्रोजन फास्फोरस डीएपी एपी ज़्यादा डालना पड़ेगा यहाँ पे फसल के लिए, ये ध्यान रखें। ह्यूमस जैविक तत्व की कम मात्रा होती है, ह्यूमस भी कम होता है तो खाद भी ज़्यादा ही चलता है यहाँ पे ना। जल धारण करने की क्षमता बहुत अधिक होती है, यहाँ पे पानी कम लगता है, ये एक खासियत है यहाँ पे, ठीक है। बेसाल्ट की कठोर चट्टानों होने के कारण वार्ष वार्षिक वर्षा दर, बेसाल्ट चट्टानें होने के ना, ये कठोर चट्टानें हैं चूँकि यहाँ पे दस नहीं सकता है, यहाँ पे भूकंप वूकंप नहीं आता है ना, बहुत कम आता है वैसे, आता भी नहीं है। तो यहाँ पे के कठोर चट्टानें होने के कारण क्या हमें वर्षा कितनी होती है, अस्सी से सौ सेंटीमीटर होती है। कितनी होती है? अस्सी से सौ सेंटीमीटर औसत वर्षा, है ना। भूमिगत जल की कमी देखने को मिलती है, यहाँ पे पानी की थोड़ी कमी है ना, तो थोड़ा स्टोर करके रखे, डैम में बनाने बने हुए बहुत सारे, तो हमें बांध डिस्कस कर चुके हैं, तो आप देख लीजिए इसको, हमारा डैम वाला बांध वाला भी लेक्चर हमने डाल रखा है इसका।
मालवा का पठार और डिस्कस करेंगे। केंद्रीय उच्च भूमि के पठार में संप्रदाय मैदान है, ठीक है। मैदान के प्रकार बता देते हैं। अपर्दन निर्मित मैदान, संप्राय मैदान, नदियों के कटाव से बनता मैदान, है ना, वो उसको बोलते हैं। निक्षेप निर्मित मैदान, जिसको जलोढ़ मैदान बोलते हैं, नदियों के कटाव से बनता है। ये हमारा निक्षेप जलोढ़ मिट्टी बोले तो यहाँ पर हाँ हमारा यहाँ पे है चंबल वाला एरिया, वो निक्षेपण से ही बना है, है ना। तो ये उपजाऊ भूमि यहाँ पे जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है हमारी, है ना। और संप्रदाय ये आपका कटाव वाला क्षेत्र है, है ना। केंद्रीय उच्च भूमि के सभी पठार संप्राय मैदान के साथ साथ उर्मिल मैदान, है ना, रोलिंग प्लेन भी है, ठीक है, ये कहना चाह रहे हैं। अब हम चलते हैं बुंदेलखंड। बुंदेलखंड वाला एरिया देखेंगे तो हम लोग मध्य प्रदेश का ये वाला एरिया देखेंगे ना, ठीक है, बुंदेलखंड वगैरह। ये देखिए एमपी के नक्शे में देखें ज़्यादा बेटर है, लेकिन हम आपको Bharat के नक्शे में समझाना चाह रहे हैं कि यहाँ तक हमारा एमपी ही है, जहाँ हमारा बुंदेलखंड एरिया पड़ी चुके हैं, हमारे पठार अच्छे से है, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। क्योंकि बार बार हम एमपी के नक्शे से पढ़ाएंगे कोई मतलब का नहीं है, आप Bharat से ही समझो ज़्यादा बेटर है। मध्य प्रदेश, यह मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में फैला हुआ है। कहाँ? मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में फैला हुआ है। यह क्षेत्र धसान नदी, कौन सी नदी? धसान नदी के अपवाह क्षेत्र में आता है बुंदेलखंड, है ना। तो हम आपको डिस्ट्रिक्ट जरूर बता दे रहे हैं यहाँ पे। बुंदेलखंड वाला एरिया आपका छतरगढ़, छतरपुर, सागर, है ना, दमोह वाला भी एरिया, पन्ना, है ना, और आपका दतिया एरिया भी आता है। तो आप देख लीजिए उसको मैप में जाके। इस तरह की सभी नदियाँ खंड अपरदन करती हुई चलती है, जिससे बीहड़ उत्पाद भूमि का निर्माण होता है। क्या होता है? बीहड़ का निर्माण होता है यहाँ पे, ठीक है, चंबल वाले क्षेत्र में होता है। चंबल नदी द्वारा जो महाखंड बनाए जाते हैं उन्हें उत्खात भूमि, है ना, बेडलैंड प्रदेश कहते हैं। देखिए ये जब आप चंबल वाले भिंड मुरैना जाओगे तो आपको इस तरह से यहाँ पे छुपने के लिए, डाकू छुपने के लिए ऑटोमेटिक बने हुए, किसी ने बनाया नहीं इसको, है ना। तो चंबल वाले यहाँ बीहड़ का निर्माण हो जाता है। तो बीहड़ का निर्माण होता है जैसे अवसाद यहाँ से जाते हैं ना, तो वो क्या होता है कि नदी जब चंबल नदी यहाँ से गुजरती है तो वो बिखर जाती है, मतलब एक, एक साथ नहीं गुजरती, तो वो कहीं से भी गुजर जाती है ना। तो इस समय यहाँ पे बीहड़ का निर्माण हो जाता है। तो बीहड़ से क्या होता है, यहाँ पे उपजाऊ भूमि हो जाती है, जो कि जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है यहाँ पे। देखिए पीली पीली दिखी रही है आपको। बुंदेलखंड के पठार ग्रेनाइट और नीस चट्टानों से बना होता है। किससे? ग्रेनाइट चट्टान और नीस चट्टानों से बना है, जिसके अपरदन से लाल मर्दा का निर्माण होता है, ठीक है। लाल मर्दा भी हमारे यहाँ पर आ जाएगी ना, यहाँ इस साइड वाली। Vindhya पर्वत श्रेणी, अब Vindhya पर्वत श्रेणी देख लेते हैं हम लोग, ठीक है। ये देखिए Vindhya पर्वत श्रेणी भी हम दिखा रहे हैं आपको, ये वाली एरिया, क्योंकि मालवा पठार में तो मालवा का पठार तो पूरा Vindhya श्रेणी में ही लगा है, भांडेर श्रेणी भी आएगी आपकी, है ना। ये आपका शिखर चोटी भी यहाँ पे है ना, यहाँ कैमूर पर्वत भी रहेगा आपका, सारा कुछ यहाँ पे दिया है।
इसका विस्तार गुजरात के जोबट पहाड़ी से बिहार कैमूर तक फैला हुआ है। कहाँ से? यह अलीराज अलीराजपुर जिले की एक जोबट तहसील है, वहाँ से स्टार्ट होता है। चूँकि आगे आपका जोबट पहाड़ी बोले तो आपको गुजरात में भी है, ठीक है। अरावली, हम अरावली से लगा हुआ नहीं है, लेकिन ये आपका गुजरात में भी एरिया है, तो हम जोबट से ही स्टार्ट करते हैं और बिहार तक फैला हुआ है, ये कहना चाह रहे हैं। ये आपका यहाँ बिहार रहेगा, है ना। यह लगभग 1200 किलोमीटर लंबी पर्वत श्रृंखला है। कितनी लंबी है? 1200 लंबी है, बारह सौ किलोमीटर किलोमीटर है ना, लंबी है। इसकी औसत ऊंचाई लगभग 400 से 650 मीटर है। कितनी है? 400 से 650 मीटर है। इसका सर्वोच्च शिखर गुडविल पीक सद्भावना शिखर है, ठीक है। इस सर्वोच्च चोटी बोले तो गुडविल, जो कि दमोह जिले में मिलेगी, है ना, ये ध्यान रखें। दमोह जिला यहाँ पे पड़ेगा आपका, जो गुडविल चोटी है उसकी सबसे ऊंचा शिखर है आपका। दमोह छतरपुर है, पन्ना के बीच में मिलेगा, है ना, ध्यान रखें। तो कोई सा भी ऑप्शन आ सकता है, जरूरी नहीं दमोह आ जाए, तो थोड़ा ध्यान रखें। पन्ना भी आ सकता है, पन्ना वैसे नहीं आएगा। Vindhya श्रेणी के दक्षिण में नर्मदा घाटी है, ये दक्षिण में देखिए ना, नीचे ही आपका नर्मदा घाटी है, नर्मदा नदी दिख रही है आपको ये वाली, है ना, तो नर्मदा घाटी है, जो कि इसको satpuda पर्वत से अलग करती है। क्या करती है? यहाँ satpuda पर्वत है बीच में, यहाँ बीच में satpuda पर्वत है, ताप्ती और नर्मदा के बीच में satpuda पर्वत है। यह कई पहाड़ियों की एक पर्वत श्रेणी है, Vindhya, कैमूर, पारसनाथ, पन्ना और सोनपुर। ये भी आपका क्वेश्चन आ सकता है। अभी तक हम क्वेश्चन देख रहे हैं mppsc में, ज़्यादातर क्वेश्चन हमारा satpuda पर्वत से ही आ रहा है, है ना। तो घूम फिर के वहीं घूम रहा है, तो अभी हो सकता है आपका ट्रेंड चेंज हो जाए और Vindhya पर्वत श्रेणी से आ जाए, है ना। तो इसको अच्छे से देखना है आपको, क्योंकि हमने ये lecture ऑलरेडी बना के रखा है, है ना, तो उसको आप एक बार अध्ययन करें तो ज़्यादा बेटर है। आपकी रिक्वेस्ट है, क्योंकि हम उसमें अगर करेंगे तो हमारा जो टाइम पीरियड बढ़ जाएगा, इसलिए हम बड़ा नहीं करना चाह रहे lecture को। आप उसमें एक बार lecture देख लेंगे, उसके बाद इसका अध्ययन करोगे तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा आपको। Vindhya श्रेणी की अवसादी चट्टानें लाल बलुआ पत्थर, किससे? लाल बलुआ पत्थर व चूना पत्थर से बना हो, बना हुआ है। क्योंकि यहाँ पे चूना वूना पत्थर ज़्यादा मिलते हैं, यहाँ पे सीमेंट फैक्ट्री अभी हमने भी कल उद्योग वाला एक lecture दिया था आपको, तो चूना पत्थर आपको मिल रहा था यहाँ पे ना, इसका भी हमने lecture बना रखा है। उद्योग वालों में देखो तो मिल जाएगा आपको, है ना, चूना वूना या सीमेंट की फैक्ट्रियाँ सभी थी गई है आपकी, यहाँ पे भी है, बानमोर में भी है ना, तो ये हमने कल डिस्कस करी थी। कटनी में है, सतना में है, सीमेंट फैक्ट्रियाँ बिड़ला बिड़ला के ग्रुप लोगों ने करवाई थी, है ना। तो चूना पत्थर जहाँ ज़्यादा मिलता है वहाँ पे सीमेंट की फैक्ट्री लगाई जाती है, जिस कारण से यहाँ धात्विक खनिज का अभाव है। धात्विक खनिज नहीं है यहाँ पे, ठीक है, हीरे के सिवा। हीरा तो मिलता है आपको पन्ना में, बुंदेलखंड वाला एरिया है, परंतु भवन निर्माण के पदार्थों की दृष्टि से यह आर्थिक महत्व ज़्यादा है। भवन निर्माण सीमेंट, हम बात कर ही रहे सीमेंट की, है ना।
Vindhya पर्वत श्रेणी और देखते हैं, Vindhya श्रेणी उत्तर Bharat और प्रायद्वीप Bharat के बीच जल विभाजक का कार्य करती है। जो Vindhya श्रेणी है उत्तर Bharat और प्रायद्वीप Bharat, ठीक है, ये देखिए यहाँ से हमारा प्रायद्वीप Bharat शुरू हो जाता है और इधर उत्तर Bharat, ठीक है, जल विभाजक का कार्य करती है। क्योंकि हम पहले ही बोल चुके हैं कि यहाँ कैमूर पर्वत श्रेणी जो है, यहाँ से कैमूर पर्वत श्रेणी आ जाने के कारण जो हमारी सोन नदी है वो गंगा में डायरेक्ट नहीं मिल पाती है, सॉरी यमुना में नहीं मिल पाती है और जाके वो गंगा में मिलती है। यदि यहाँ पे कैमूर पर्वत नहीं होता तो आपका उत्तर भाग और ये आपका प्रायद्वीप पठार एक हो जाता और आपका कहाँ मिल जाता डायरेक्ट, और ये सोन नदी जाके यमुना में ही मिल जाती, गंगा में बाद मिलती, ठीक है, ये कहना चाह रहे हैं। इसके उत्तर से निकलने वाली नदियाँ गंगा नदी तंत्र में मिल जाती है, उत्तर से निकली वो तो गंगा नदी मिल जाती है, ठीक है। जैसे सिपरा, सिपरा, धसान, कैन, सोन, सिंध, काली सिंध, पार्वती, बेतवा आदि, है ना, ये वाली गंगा नदी की सहायक नदियाँ हैं। माही नदी पहले तो उत्तर की तरफ, इसमें माही नदी का काम भी है, यहाँ माही नदी निकलती है धार जिले के अमझेरा तहसील से निकलती है ना, ठीक है, ये यहाँ पे आपका अमझेरा पहाड़िया जिसको बोलते हैं वहाँ से निकलती है और आपके रतलाम होते हुए, है ना, झाबुआ की बाउंड्री बनाते हुए राजस्थान में होकर चली जाती है। कहाँ पे? राजस्थान जाती है, प्रतापगढ़ से वापस लौटती है और गुजरात के भरूच होके बंगाल खाड़ी में गिर जाती है, ठीक है। तो हमने एक ही शब्द में पूरा। इसकी एक खासियत है कि ये कर्क रेखा को दो बार काटती है, बस ये। माही नदी पहले तो उत्तर की तरफ आगे बढ़ती है, लेकिन ग्रेट राजस्थान भ्रंश के फंसने के कारण, ग्रेट है ना, ये फंसने के कारण यह पश्चिम की ओर मुड़ जाती है, वापस मुड़ जाती है, पश्चिम की ओर खंबात की खाड़ी में गिर जाती है, ठीक है। ये हमारी खंबात की खाड़ी है। तो हमारी ऐसी तीन नदियाँ हैं जो खंबात की खाड़ी में गिरती है। लूनी नदी तो हमारी गायब हो जाती है, नर्मदा और ताप्ती और हमारी माही नदी खंबात की खाड़ी में गिरती है। ये क्वेश्चन भी कई बार आ चुका है, आने की संभावना भी है, तो थोड़ा यह ध्यान रखें। इसी कारण से यह कर्क रेखा दो बार काटती है। क्या करती है? दो बार काटती है। केंद्रीय उच्च भूमि फिर देखते हैं, Vindhya पर्वत श्रेणी, भांडेर का पठार तथा रीवा पन्ना का पठार, ठीक है, भांडेर का पठार हो चुका हमारा, यहीं पे आएगा भांडेर का पठार आपको ना, और रीवा पन्ना का पठार यहीं पे आएगा, ठीक है, ये वाला एरिया श्रेणी का हिस्सा है। भांडेर का पठार देखें, यह मध्य प्रदेश में स्थित है, देख ही चुके हैं हम लोग, तथा यह Vindhya पर्वत श्रेणी का भी हिस्सा है। किसका है? Vindhya पर्वत श्रेणी का भी हिस्सा है। रीवा पन्ना का पठार यह मध्य प्रदेश में स्थित है, यह बुंदेलखंड व बघेलखंड के पठार के बीच में स्थित है, रीवा पन्ना का पठार, ठीक है। यह मुख्य रूप से Vindhya विंध्यगिरी में है ना। अब हमको आपको डायग्राम दिखाई देते हैं इसको, ठीक है। देखिए ये हमारा पैरा MP है, Vindhyachal पर्वत श्रेणी, दो मिनट के लिए दिखा देते हैं आपको। ये Vindhyachal पर्वत श्रेणी है, भांडेर श्रेणी, कैमूर श्रेणी है ना।
ये देखिए यहाँ से आपका सिद्ध बाबा की चोटी है ना, ये मिलेगा आपको। ये ये आपका Vindhya chal parvat श्रेणी है, जहाँ सिद्ध बाबा, सिंगार चोटी, जानापाव पहाड़ी, दाहर की पहाड़ी, दजारी चोटी, गुडविल, है ना, ककरी बड़ी पहाड़ी, असरीफी पहाड़ी, उदयगिरी पहाड़ी, भीमबेटका पहाड़ी, बांधवगढ़ पहाड़ी, है ना, ये Vindhya chal parvat में मिलेगी आपको, ठीक है। और भांडेर श्रेणी में हमें मिलेगी, ठीक है, भांडेर श्रेणी के अंतर्गत हमें मिलेगी, देखिए यहाँ पे विस्तार पन्ना, छतरपुर, दमोह तक हुआ है इसका, ठीक है। ये भोपाल भी आपका यहीं पे आएगा। और भोपाल की पहाड़ी अगर किस कहाँ किस श्रेणी में बसा तो भांडेर वाली श्रेणी में भोपाल रहेगा हमारा, ठीक है। जो सात पहाड़ियों पर बसा है, ये क्वेश्चन आ चुका है आपका Vindhya chal parvat श्रेणी पे, है ना, विंध्य विंध्य का ही एरिया ये, है ना। और सिद्ध बाबा की चोटी अपनी यहाँ मिलेगी। आगे देखेंगे हम लोग कैमूर पर्वत है ना, कैमूर पर्वत में देखेंगे भाग है केन नदी का उद्गम स्थल, त्रिकुटा पर्वत यहाँ पे, यमुना और सोन नदी का भाग है, जल विभाग का कार्य कर रहा है यहाँ पे, देखिए यहाँ पे, है ना। ये विस्तार इसका जबलपुर, रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली, है ना। और यहाँ पे आपका जो सलकनपुर माता जी का मंदिर है वो यहीं पे है, है ना, भांडेर श्रेणी में ही मिलेगा आपको, ठीक है। तो ये ध्यान रखें। तो इतने वाला एरिया ये अलग है क्योंकि इसको तीन भागों में अलग अलग डिवाइड किया गया है। नेक्स्ट सद्भावना गुड विंड चोटी की बात करें तो हम लोग, ये आपका छतरपुर दमोह वाला एरिया है, यहाँ पे आपकी सात सौ बावन मीटर इसकी ऊंचाई है। त्रिकुटा ये माता जी का मंदिर यहाँ पे, है ना, माँ शारदा का मंदिर है यहीं पे है। ये भांडेर श्रेणी यहाँ भोपाल मिलेगा आपका यहीं पे, है ना, जो सात पहाड़ियों पर बसा है। फिर मालवा का पठार आपको दिख ही रहा है यहाँ पे, ये देखिए सागर तक फैला हुआ है ना, ये वाला एरिया। अब हम satpuda भी देख लेते हैं। satpuda पर्वत श्रेणी सात पर, सात पर्वत श्रृंखलाओं की समक्ष श्रृंखला होने के कारण इस पर्वत का नाम satpuda पड़ा है, ठीक है। ये satpuda Rajpipla ये आपको गुजरात से स्टार्ट हो जाता है। महादेव पर्वत श्रेणी और मैकाल श्रेणी, मैकाल श्रेणी से हमारी नर्मदा और सोन नदी निकलती है, ठीक है। पचमढ़ी हमारी महादेव पहाड़ी पर है। चुलगिरी, ये देखिए पश्चिम पर्वत श्रेणी को हम देखेंगे तो चुलगिरी मिलेगा हमें, राजपीपला, अखरानी, बड़वानी पहाड़ियाँ, असीरगढ़ पहाड़ी और धूपगढ़ सबसे ऊंची चोटी है आपकी, है ना, महादेव पहाड़ी, चौरागढ़, पचमढ़ी, अमरकंटक और मैकाल श्रेणी, है ना, ये प्रमुख। चूँकि यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है आपका, कहाँ से, ये आपका इस श्रेणी से क्वेश्चन आ चुका है, यहाँ पे आने की संभावना ज़्यादा है, ठीक है। तो बिजागिरी पहाड़ी आपको यहीं मिलेगी। ये देखिए इसको भी और देख लेते हैं, धूपगढ़ चोटी, सी चौरागढ़ चोटी यहीं पे है। विस्तार इसका गुजरात से ब्राह्मण बुरहानपुर दर्रा तक है, ठीक है। किसका, ये वाला है ना, राजपीपला की बात करें। सर्वोच्च चोटी चुलगिरी तक है, असीरगढ़, ग्वालियर और बीजागढ़, ये क्वेश्चन आ चुका है बीजागढ़ अब लास्ट वाली पीएससी में, है ना, इसको ध्यान रखें। अखरानी हिल्स, बड़वानी हिल्स, विस्तार है इसका खंडवा से सिवनी तक है, किसका? महादेव पर्वत श्रेणी का। धूपगढ़ सबसे ऊंची चोटी यहीं पे है, है ना, तेरह सौ पचास मीटर की ऊंचाई है। पचमढ़ी satpuda किरानी ये होशंगाबाद में आपको पता ही है ना। चौरागढ़ मध्य प्रदेश की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है चौरागढ़, है ना। काली भीत पहाड़ी बैतूल में स्थित है ये। मैकाल श्रेणी आपको पता ही है, जहाँ नर्मदा और तब नर्मदा और सोन नदी निकली है यहाँ से। आगे देखेंगे विस्तार इसका ना, ये इसका मैकाल श्रेणी का देखो विस्तार इसका सिवनी से छत्तीसगढ़ तक है, अमरकंटक एक हज़ार पैंसठ है ना मीटर है इसकी ऊंचाई। अचानक मार जो आपका बायोस्फीयर रिजर्व अभी घोषित किया गया ना, अचानक मार, पचमढ़ी, ये दो तीन रिजर्व आपके हैं, बन्ना वाला टाइगर रिजर्व उसको भी अचानक बायोस्फीयर रिजर्व में घोषित किया गया है। तो ये क्वेश्चन आता है तो उसको देख लीजिएगा। लांजी झील जो आपको बालाघाट में पड़ता है और सर्वाधिक खनिज यहाँ पे पाए जाते हैं। कहाँ पे? बालाघाट, ये वाली श्रेणी में, यहाँ बालाघाट पड़ेगा आपका। ये पे सर्वाधिक हम खनिज वाली बात करेंगे, मैग्नीज मैग्नीज तांबा ज़्यादा पाया जाता है यहाँ पे। अब हम भोपाल की बात कर ले रहे आपसे। देखिए भांडेर वाला श्रेणी हम बताइए थे आपको। भोपाल के कितने पहाड़ियों पे बसा है? पांच पहाड़ियों पर बसा है आपका, Shyamla hills, Neori hills, Arera hills, Katara hills और ईदगाह हिल्स, ठीक है। और गोपांचल आपका ग्वालियर मिलेगा आपको ये, है ना। गिद्धराज पर्वत ये आपका मिलेगा वहाँ पे। तो इस तरह से हमारा ये मध्य प्रदेश में जितनी पहाड़ियाँ हैं पठार हम डिस्कस कर ही चुके हैं, ठीक है। तो अब हम चलते हैं वापस। ये देखिए हमने जो काली मिट्टी की बात कर रहे थे हम लोग, मालवा का पठार जो होता है, तो वो मालवा के पठार में संपूर्ण काली मिट्टी पाई जाती है। ये आपका इस तरह छिछली मिट्टी है नवाड़ा वाले क्षेत्र में, तो ये पूरा मालवा का पठार है आपका, है ना। और ये वाला क्षेत्र आपका जलोढ़ मिट्टी आ जाती है यहाँ पे, देखिए ये जो बीहड़ बीहड़ का निर्माण करती है चंबल नदी, तो इस कारण ये मिश्रित मिट्टी हो जाती है। बुंदेलखंड की पठार है ये यहाँ पे, है ना। और ये आपका लाल पीली मिट्टी पाई जाती है यहाँ पे, तो ये आपको देखना है। लेटराइट मिट्टी यहाँ पाई जाती है देखिए बालाघाट में, तो यहाँ पे भरपूर मात्रा में खनिज देखने को मिलते हैं, ठीक है। ये देखिए और भी विस्तार से अगर समझना है आपको तो देखिए यहाँ पे, है ना, हमने इसको और भी शो कर दिया इसको। ये वाली आपका विंध्याचल पर्वत श्रेणी है ये, है ना, ये आपका satpuda पर्वत श्रेणी है। इसमें देखिए यार राजपीपला यहाँ से स्टार्ट होता है आपका, बड़वानी, विजयगढ़, अखरानी, असीरगढ़, है ना, ग्वालीगढ़, भैंसदेही, धूपगढ़, मैकाल श्रेणी है ना। देखिए ये नर्मदा नदी आपकी ये, ये आपका कैमूर पर्वत श्रेणी है, ठीक है, ये वाला। तो यहाँ से जब सोन नदी निकलती है तो ये कैमूर पर्वत आ जाता है, जिससे ये डायरेक्ट इधर चली जाती है, ठीक है। अमरकंटक यहीं पे है आपका, सद्भावना हिल्स ये देखिए, सिद्ध बाबा की चोटी, ये सागर है ना, पठार यहीं पे है आपका। शिवपुरी पठार भी है, लश्कर का मैदान है ना, लश्कर मैदान भी आ सकता है क्वेश्चन, तो ये देखना है आपको, ठीक है। और ये आपका चंदवाड़ा का पठार, ठीक है, सोडवाड़ा का पठार, ये जाना बाबा पठार, छजारी, विंध्याचल पर्वत श्रेणी है ना, सिंगार सबसे ऊंची चोटी मालवा की चोटी है। ये हमने नदियाँ भी सारी शो कर दी इसमें, तो ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं रहेगा। ये चंबल नदी आपकी है, है ना, ये जा रही है इस तरह से। और यहाँ पे आपकी यहीं से पार्वती नदी आपकी आएगी, और यहाँ पे बेतवा नदी है आपकी, है ना, और केन नदी है। ये इंपॉर्टेंट कुछ नदियाँ हैं, उसको भी हमने दिखा दिया यहाँ पे। ये चंबल आपकी ताप्ती नदी है और ये आपकी नर्मदा नदी है, ठीक है।
तो इससे आपको काफ़ी कुछ समझने को मिलेगा, है ना, इससे आपका जो माइंड है फोकस हो गया है इसमें, ठीक है। ठीक है, तो हमने satpuda पर्वत श्रेणी भी देख ली थी और आपका Vindhya chal parvat श्रेणी देख ली थी, तो इतना देखने की हमें ज़रूरत नहीं है। सबसे ऊंची चोटी हमने धूपगढ़ देख ही चुके थे, अमरकंटक भी देख ही लिया हमने, सोन नर्मदा घाटी भी देख चुके हैं, ब्लॉक पर्वत है, है ना, ये सारे कुछ हम देख चुके हैं इसको। तो एक बार पढ़ देते हैं इसको। अमरकंटक के दो महत्वपूर्ण नदियाँ निकलती है, सोन और नर्मदा, है ना। दोनों नदियाँ अपने भ्रंश घाटी क्षेत्र में बहती है। नर्मदा पश्चिम की तरफ, पश्चिम की तरफ बहती है, है ना, और सोन नदी उत्तर पूर्व की तरफ बहती है। satpuda पर्वत एक ब्लॉक पर्वत है। satpuda पर्वत श्रेणी का निर्माण ग्रेनाइट बैसाल्ट की चट्टानों से हुआ है। satpuda पर्वत श्रेणी नर्मदा व ताप्ती के बीच जल विभाजक का कार्य करती है। क्या करती है? satpuda पर्वत श्रेणी की होने के कारण ये जो ताप्ती और नर्मदा नदी एक साथ नहीं मिल पाई है, ठीक है। तो काफ़ी कुछ आपको क्लियर हो चुका होगा इस डायग्राम से। और ये देखिए यहाँ पे भी हमने शो की है वैसे satpuda पर्वत श्रेणी, ये देखिए यहाँ पे ये दिख रही है आपकी महादेव पर्वत श्रेणी, मैकाल श्रेणी। तो इसके अंतर्गत आपको विजयगढ़, अखरानी, अकरानी और बड़वानी की पहाड़ियाँ आ चुका क्वेश्चन। तो इस पहाड़ी से अधिक सर क्वेश्चन आ चुका है। तो आप MP का जो हमारा lecture उसको अच्छे से पढ़े, है ना, और पढ़ के जाए तो आपको काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा उसमें। इससे भी ऐसे का, काम हो जाएगा आपका, चूँकि हमने को दिखा दिया आपको तो कोई दिक्कत नहीं है। इसको भी अगर पढ़ोगे आप लोग कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये सारे पहाड़ी हम आगे और डिस्कस कर रहे हैं। ये देखिए लद्दाख, है ना, तो यहाँ पे हमारा काम, यहाँ पे ये प्रायद्वीपीय Bharat k pathar देख रहे हैं, तो हम लद्दाख का पठार नहीं देखेंगे अभी ना, प्रायद्वीप पठार ही देखेंगे यहाँ पे, ठीक है, नीचे यहाँ वाला एरिया। अब बघेलखंड का पठार देख लेते हैं, है ना। बघेलखंड देखिए यहाँ पे, यह मैकल श्रेणी के पूर्व में स्थित है। बघेलखंड कहाँ पे? मैकल श्रेणी के पूर्व में स्थित है, ये यहाँ पे है, है ना। इसके उत्तर में सोनपुर की पहाड़ियाँ हैं। इसके उत्तर में कौन सी है? सोनपुर की पहाड़ियाँ। उत्तर बोले तो ऊपर है ना, ऊपर की साइड। दक्षिण में रायगढ़ की पहाड़ियाँ हैं। दक्षिण में बोले तो यहाँ पे रायगढ़ की पहाड़ियाँ हैं, छत-, आपका छत्तीसगढ़ वाला एरिया जाएगा, है ना। यह मध्य प्रदेश व छत्तीसगढ़ की सीमा में स्थित है। कहाँ पे ये? मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की सीमा में स्थित है। नदियाँ हैं सोन, टोंस और जोहिला, ठीक है, इसकी ये सहायक नदियाँ भी हैं। इस पठार में लाल बलुआ मिट्टी पाई जाती है। कौन सी मिट्टी पाई जाती है? लाल बलुआ मिट्टी, ये वाले क्षेत्र में, ठीक है। मैकाल श्रेणी से लगा हुआ है, ये सबसे ऊंची चोटी भी है। नेक्स्ट देखेंगे छोटा नागपुर का पठार। अब हमारा शुरू होता है मालवा का पठार कंप्लीट हो जाता है। अब हमने छोटा नागपुर का पठार देखते हैं, ठीक है, पूरी पठार में। ये झारखंड, पश्चिम बंगाल का पुरुलिया जिला, पुरुलिया जिला है ना, उड़ीसा में उत्तर क्षेत्र में, छत्तीसगढ़ व दक्षिण में बिहार तक फैला हुआ है। देखिए ये छोटा नागपुर पठार, दिख रहा है आपको कहाँ पे आपका, कहाँ तक फैला हुआ है? पश्चिम बंगाल तक फैला हुआ बोला हमने। झारखंड से लेकर उड़ीसा, छत्तीसगढ़, ये आपका पश्चिम बंगाल तक फैला हुआ है, ठीक है। यहीं से आपको दामोदर नदी गई है। दामोदर नदी पहले बंगाल का शोक कही जाती थी, लेकिन अभी नहीं कही जाती है, क्योंकि यहाँ पे बोकारो जो एक बाँध बन चुका है, जिस कारण ये इसको वरदान माना जाता है आजकल, ठीक है, शोक नहीं बोला जाता, ये ध्यान रखें। इसकी औसत ऊंचाई 650 मीटर है, किसकी? छोटा नागपुर पठार की। इसका सबसे ऊंचा शिखर पारसनाथ की पहाड़ियाँ हैं, तेरह सौ पैंसठ मीटर है। ये आपकी धूपगढ़ चोटी से ऊंची है, ठीक है, ये ध्यान रखें। दामोदर नदी छोटा नागपुर के पठार को दो भागों में बांटती है। क्या दामोदर नदी घाटी यहाँ पे है, वो आपके नागपुर छोटा पठार, ये पठार है, इसको दो भागों में बांट देती है, ये कहना चाह रहे हैं। यहाँ से निकली ना ये नदी, देखिए। उत्तरी भाग हजीराबाग, उत्तरी भाग क्या कहलाता है? हजीराबाग कहलाता है। और दक्षिणी भाग क्रोंडम या पठार, या दक्षिणी भाग कहलाता है रांची का पठार। इधर रांची आ जाएगी, झारखंड वाले की राजधानी रांची है। दामोदर नदी छोटा, दामोदर नदी छोटा नागपुर के पठार की सबसे बड़ी नदी है, है ना। दामोदर नदी बेसिन में कोयले का सर्वाधिक भंडार पाया जाता है। यहाँ पे कोयले का सर्वाधिक भंडार पाया जाता है। हम जब खनिज वनिज पढ़ेंगे तो इसमें भी आपको देखने मिलेगा। रांची के पठार के स्वर्ण रेखा नदी है, स्वर्ण रेखा नदी भी यहीं से गुजरी है, ठीक है। स्वर्ण रेखा नदी छोटा नागपुर के पठार की दूसरी सबसे बड़ी नदी है, ठीक है। स्वर्ण रेखा नदी भी मतलब दक्षिण Bharat का जो पठार है उसकी बात हो रही है, ये हजीराबाद, है ना। इसको ध्यान रखें। बघेलखंड का पठार हम देख ही चुके हैं, है ना, ये वाला पठार है आपका छोटा नागपुर पठार। यह झारखंड, पश्चिम बंगाल व पुरुलिया जिला तथा उड़ीसा के उत्तर क्षेत्र में छत्तीसगढ़ व दक्षिण में बिहार तक फैला हुआ है। इसकी औसत ऊंचाई कितनी? छः सौ पच्चीस पचास मीटर है। इसका सबसे ऊंचा शिखर पारसनाथ पहाड़ियाँ हैं, हम देख ही चुके इसको डबल बने देखते हैं। छोटा नागपुर पठार वो देखते हैं, ये ग्रेनाइट चट्टानों से निर्मित उच्च स्थलीकृत द्वीप रूपी स्थलीकृत भूमि, ये पोर्टलैंड पॉट भूमि है, ठीक है। हजीरा पठार है, आर्केन चट्टानें यहाँ पे, ग्रेनाइट नीस चट्टानें पाई जाती हैं। पालुम क्षेत्र की Vindhya चट्टानें पाई जाती हैं यहाँ पे, ठीक है। सात रांची के पठार का ढाल दक्षिण तरफ तथा हजीराबाग के पठार ये, ये देख चुके हैं हम लोग ना, ये वाला भाग जिसके बोल रहे हैं। सिंहभूमि, सिंहभूमि आपका ये खनिज यहाँ पे ना, बहुत अच्छा खनिज यहाँ पे धारवाड़ की चट्टानों में पाया जाता है। धारवाड़ की चट्टान जहाँ पाई जाती है वहाँ पे खनिज पाया जाता है। हम खनिज वाले पहाड़ में अच्छे से दिखाएंगे आपको। सिंहभूमि खदानें लोहा अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है? लोहा अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। दामोदर नदी को बंगाल का शोक भी कहते हैं, तो वर्तमान में बंगाल का वरदान कहते हैं इसको, ठीक है। बोकारो जो डैम में बन गया वहाँ पे से हो गया। छोटा नागपुर पठार के Bharat का स्वरूप इस तरह से है। महत्वपूर्ण खदानें यहाँ पे, जादूगोंडा की पठान हम देखेंगे यूरेनियम जहाँ से निकलता है। हजीराबाद की खदानें यहाँ पे, मलाइका माइका या Bharat का सत्तर परसेंट यहीं से निकलता है यहाँ पे, है ना।
पालुंग की खदानें यहाँ पे संगमरमर भी मिलता है, बलुआ पत्थर मिलता है, चूना पत्थर मिलता है। सिंहभूमि खदानें यहाँ पे लोहा इसका मिलता है। मयूरभंज क्योंझर की बताने में लोहा इसके यहाँ पे मिलता है। दामोदर नदी बेसिन यहाँ पे कोयला यहीं से मिलता है। राजमहल की पहाड़ी यहाँ पे रानीगंज, धनबाद, झारिया, बोकारो, बोकारो है ना ये वाला, कोलिया, कोयला पाया जाता है यहाँ पे। राजमहल की पहाड़ियाँ, चूँकि हम थोड़ा जल्दी कर रहे हैं, ये हमारा एक घंटे का लेक्चर होने वाला है, जिससे हम पूरा कर पाए इसको। यह मुख्य रूप से झारखंड से छोटा नागपुर पठार से उत्तर पूर्व में भाग में मिलता है। कहाँ मिलता है ये? झारखंड से छोटा नागपुर पठार के उत्तर पूर्व में मिलता है ये वाला एरिया, ठीक है। राजमहल की पहाड़ियाँ, राजमहल ये है ना, ठीक है। यह बेसाल्ट चट्टानों से निर्मित है। इसका निर्माण जुरासिक काल में हुआ था। ये गढ़जात की पहाड़ियाँ हैं। इसका विस्तार झारखंड के छोटा नागपुर पठार के उड़ीसा उत्कल से हुआ है। उड़ीसा यहीं पे है ना आपका ना, उड़ीसा में ये। इसका सर्वोच्च शिखर महेंद्रगिरी है। महेंद्रगिरी इसका उड़ीसा की उच्च भूमि भी कहते हैं, ठीक है। ये नदियाँ हैं, आप देख लीजिए इसको आराम से, इसको शॉर्ट लेके। पूरी पठार महानदी बेसिन देख लेते हैं, छत्तीसगढ़ बेसिन है आपका। यह छत्तीसगढ़ एवं उड़ीसा स्थित है। इसका निर्माण अवतल व धसाव की प्रक्रिया के द्वारा होता है। छत्तीसगढ़ बेसिन छोटा नागपुर के रांची के पठार के दंडकारण्य है ना, जहाँ राम वाम गए थे ये लोग ना, जहाँ पे आपका उत्तर रामायण बनी है दंडकारण्य में, है ना, उसी की बात हो रही है। पठार के अलग करता है तथा स्वयं को महानदी और के जरिए छोटा नागपुर पठार से अलग करती है। ये वाला है ना, ये वाला एरिया आपका दंडकारण्य मैदान है ना, ये वाला एरिया महानदी, ये जो चार बेसिन है। महानदी मैकाल श्रेणी में निकलती निकल कर बंगाली खाड़ी में गिर जाती है। कहाँ जाती है? बंगाली खाड़ी में गिरती है, खंबात खाड़ी में, बंगाल खाड़ी में। महानदी बेसिन क्षेत्र में गोंडवाना क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं, ठीक है। यहाँ पर कोयला पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। लचर की खदानें भी उड़ीसा में कोयला में पाई जाती है। दंडकारण्य बस्तर का विस्तार, ये बस्तर आपका छत्तीसगढ़ में पड़ेगा ये। इसका विस्तार छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में है। यह आर्कियन चट्टानों से बना हुआ है। अत्यधिक उबड़ खाबड़ वो अनुपजाऊ क्षेत्र है ये। खनिज संसाधन की दृष्टि से यह क्षेत्र काफ़ी धनी है। Bharat में टीन धातु दंडकारण्य पठार का विस्तार निकलती है, है ना। टीन धातु भी यहीं पाई जाती है आपकी। गोदावरी की सहायक नदियां हैं इंद्रावती है, है ना। ये गोदावरी की सहायक नदी कौन सी? इंद्रावती दंडकारण्य के पठार से निकलती है, ठीक है। यहाँ पर स्थित बेलाडीला, ये बेलाडीला एक क्वेश्चन आ चुका है ना, इसको ध्यान से पढ़े आपको। बेलाडीला कहाँ स्थित है? छत्तीसगढ़ में है ना, आयरन खदान है ये। कालाहांडी का पठार, ये बस्तर पठार, मल मलकना मलकानगिरी की पठार, दंडकारण्य का पठार है ना, क्षेत्र है। मेघालय देखते हैं, मेघालय वाला, मेघालय वाला यार ये ये वाला एरिया है ना, ठीक है। उत्पत्ति और संरचना की दृष्टि से मेघालय का पठार प्रायद्वीप पठार, जिसमें मुख्य रूप से छोटा नागपुर पठार पूर्वी में स्थित है। मेघालय पठार राजमहल एवं गौर गारो गैप, गारो गैप का छोटा नागपुर पठार से अलग होता है। राजमहल गारो गैप, हाँ, गारो गैप राजमहल पहाड़ी एवं गारो पहाड़ी के गंगा व ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा बनाया गया डेल्टा के मैदान के कारण होता है, ठीक है। राजमहल गारो गैप को पश्चिम बंगाल में मालदा गैप के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? मालदा गैप से नाम से, ये ध्यान रखें। राजमहल गारो गैप के डेल्टाई मैदान में पीट मृदा उपलब्धता होने के कारण मैंग्रोव वनस्पति का विकास हुआ है, है ना। सुंदरवन और सर्वाधिक विविधता वाले क्षेत्र यहीं पाए जाते हैं। कहाँ पे आपका? पश्चिम बंगाल में। मेघालय के पठार में पश्चिम से पूर्व की ओर क्रमशः गारो खासी जयंतिया पहाड़ियाँ हैं। यहीं पे की प्रकार की पहाड़ियाँ पाई जाती है। जब हमारा मानसून वहाँ फंस जाता है वापस हमारे मध्य प्रदेश में वर्षा करता है, उसकी बात कर रहे थे हम लोग। मेघालय की पहाड़ियाँ धारवाड़ चट्टानें पाई जाती है, ठीक है। धारवाड़ संरचना शिलांग रेंज सबसे ऊंचा पर्वतीय क्षेत्र है यहाँ पे, इसी कारण मेघालय पठार शिलांग का पठार कहते हैं इसको। मेघालय के पठार सबसे ऊंची चोटी नौकरेक, नौकरेक यहाँ पे नौकरेक का एक राष्ट्रीय उद्यान भी है, है ना, मेघालय में। खासी पर्वत क्षेत्र की संरचना यहाँ पे कीप रूपी है ना, कीप रूपी यहाँ पे पहाड़ियाँ बन जाती है, पानी फंस जाता है, इस कारण यहाँ पे सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। मानसीराम हमें बताई मेघालय में, है ना, इसलिए ये भी एक पॉइंट नोट कर ले। कीप रूपी संरचना होने के कारण मौसमी हवाएं यहाँ उलझ जाती है और सबसे ज़्यादा बारिश कर देती है, ठीक है। चेरापूंजी यहीं पे हमारा वर्ष के एक माह में यहाँ सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। एक माह ऐसा होता है जहाँ पे सबसे ज़्यादा वर्षा यहीं पे चेरापूंजी में। मानसीराम वर्ष भर में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान यहाँ पे है, तो औसत वर्षा है। इस क्षेत्र में चूना पत्थर, यूरेनियम, कोयला, खनिज भंडार आदि पाए जाते हैं। भारत का सबसे गीला पठार यही है, ठीक है। यह ताप्ती नदी के दक्षिण में त्रिभुजाकार संरचना में फैला हुआ है, ठीक है। ताप्ती नदी के त्रिभुजाकार कहाँ पे? दक्कन का पठार, ये दक्कन का पठार है ना, ये इस वाली बात बात कर रही है, ठीक है। ये विस्तार महाराष्ट्र, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, गुजरात, तेलंगाना, कहाँ पे ये? महाराष्ट्र में है, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, गुजरात, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु तथा केरल में फैला हुआ है, ठीक है। ये वाला एरिया पूरा ये, ठीक है, ये डिस्कस कर चुके हैं हम लोग। महाराष्ट्र का पठार, दक्कन का ट्रैप, अरब सागर में ज्वालामुखी विस्फोट एवं दरारी उद्भेदन से निकल निकला अम्लीय लावा है ये। लगभग 10 लाख वर्ग किलोमीटर फैला हुआ है ये। वर्तमान में लगभग 5 लाख वर्ग किलोमीटर तथा बाकी अपरदीय या अपक्षीय हो जाता है ये। महाराष्ट्र के पठार में लावा की कई परतें बिछ गई है, इस कारण इसे ट्रैप कहते हैं। इस पठार का निर्माण बेसिक लावा से हुआ है, जिस कारण बेसाल्ट चट्टानें पाई जाती है इसमें। वर्धा, बेनगंगा बेसिन है ना, बेसिन तथा रत्नागिरी के आर्किन की धारवाड़ चट्टानें यहीं पाई जाती है। इस पठार की काली मिट्टी पाई जाती है। कौन सी पठार जाती है? काली मिट्टी, देखिए लावा ना, लावा निकल रहा है आपका। इसे सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? कलसबोई। प्रमुख पहाड़ियां हैं हरिश्चंद्र, बालाघाट, बालाघाट पहाड़ियां हैं, ठीक है, बालाघाट वहां नहीं लगा है, ध्यान रखना। सतमाला, ग्वालीगढ़, अजंता पहाड़ियाँ, है ना, ये है।
कर्नाटका या धारवाड़ का पठार है, देख लेते हैं। कर्नाटक के पठा पठारी क्षेत्र में पश्चिमी घाट संलग्न पर्वतीय क्षेत्र है। ये पश्चिमी घाट आपका दिख ही रहा है ना, ये वाला पश्चिमी घाट, यह मलनाड है। बाबू बुदन यहाँ का सबसे ऊंचा पर्वतीय क्षेत्र है, बाबू बदन है ना, जिसकी सबसे ऊंची चोटी मूल्य मूल्यगिरी है। मलनाड के संलग्न पूर्व में अपेक्षाकृत कम ऊंचे पठारी क्षेत्र मैदान कहते हैं, जिससे औसत से अधिक ऊंचे क्षेत्र बेंगलुरु का पठार है, मैसूर का पठार है, ठीक है, मैसूर पठार और बेंगलुरु पठार यहीं पे है। यह क्षेत्र लौह अयस्क के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है। यहाँ की प्रमुख नदियाँ हैं कृष्णा नदी, कावेरी, तुंगभद्रा, शरावती, वराही, भीमा, घाटप्रभा और मालप्रभा आदि हैं। शरावती नदी वो जोग या गरसोप्पा महात्मा गांधी जलप्रपात का निर्माण करती है। गोदावरी नदी के द्वारा शिव समुद्रम जलप्रपात का निर्माण होता है। वराही नदी के कर्नाटक के सीमिंगा जिले में कुंचीगल जलप्रपात का निर्माण होता है यहाँ पे, ठीक है। आंध्र का पठार, अब आंध्र का आंध्र प्रदेश में रहेगा आंध्र का पठार, ठीक है, यहाँ पे यह पूर्वी पठार है ना। कृष्णा नदी के बेसिन के दक्षिण के दक्षिण क्षेत्र में रायल सीमा का पठार कहते हैं। यहाँ पर वैली वेली कोंडा, पालकोंडा व नल्ला मलाई पर्वत का विस्तार पाया जाता है, जबकि कृष्णा नदी बेसिन के उत्तर के पठारी क्षेत्र को तेलंगाना का पठार कहते हैं। तेलंगाना के पठार का ऊपरी हिस्सा पठारी और दक्षिणी हिस्सा मैदानी है, ठीक है। कृष्णा गोदावरी नदी बेसिन के मध्य में कोलेरू झील स्थित है। कौन सी झील स्थित है? कोलेरू झील स्थित है, कृष्णा और गोदावरी के बीच में ना बेसिन जब बनता है वहाँ पे, यहाँ पे आपको कोलेरू झील मिलेगी, ठीक है। यहाँ की बात कर रही है, ये देखिए झील बनी ना यहाँ पे पठारी देश में कोलेरू झील स्थित है। विश्व सबसे बड़ा लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट यहीं पे चल रहा है ना, गोदावरी नदी पर चल रहा है, ये ध्यान रखें, ठीक है। यहाँ पर आयरन, कोयला, हीरा, बलुआ पत्थर जैसे खनिज पदार्थ पाए जाते हैं, ठीक है। ये भी हो गया खनिज वाला काम हो गया हमारा। लद्दाख का पठार देखिए ऊपर वाला हम ये भी डिस्कस कर ले रहे हैं लास्ट ये। यह प्रायद्वीप पठार का भाग नहीं है, यह पठार लद्दाख लद्दाख में स्थित है। यह Bharat का सबसे ऊंचा पठार है। यहाँ Bharat का सबसे सूखा पठार है, सूखा पठार भी है। ये देखिए कर्क रेखा भी हम डिस्कस कर ही लेते हैं, आपको देख लीजिए सैंतीस डिग्री सिक्स मिनट से इंदिरा काल यहाँ पे स्थित है यहाँ पे, और आठ डिग्री फोर मिनट पे ये आपका हिंद महासागर है, है ना। यहाँ से स्टार्ट होता है हमारा Bharat, ठीक है। और ये आपका sixty eight degree seven minute से ये आपका गुहार मोती से स्टार्ट होता है, और किबिथू ये पर्वत है आपका जो लास्ट पॉइंट है नाइन्टी सेवन डिग्री पच्चीस मिनट यहाँ पे होता है ना।
ये इसका विस्तार यहाँ पे। इसका हम चौड़ाई देखेंगे तो उनतीस सौ तैंतीस है और आपकी ऊंचाई देखेंगे तो बत्तीस सौ चौदह है, ठीक है। बत्तीस हज़ार सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ का वर्ग मीटर ये आपका क्षेत्रफल है। ये हो गया समुद्र तट की लंबाई इसकी पचहत्तर सौ सत्तर किलोमीटर है और मुख्य भूमि तट की लंबाई इसका बासठ सौ किलोमीटर है, ठीक है। ये क्लियर हो गया। ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह आपका, इंदिरा पॉइंट आपका यहाँ पे है, ठीक है। ये इंदिरा पॉइंट दिखा आपको, ठीक है। आगे चले हम लोग, इसको आप आराम से देख लीजिएगा। जमीन सीमा की लंबाई कितनी है? पंद्रह सौ दो सौ किलोमीटर है ये। ये हमारी कर्क रेखा है जो हमारा Bharat यहीं पे स्थित है, इधर आसपास की पे ना, ठीक है, उस साइड दिखेगा या नहीं दिखेगा। भूमध्य रेखा हमारे यहाँ से नहीं निकलती है, ये मकर रेखा है नीचे, ठीक है। ये साढ़े तेईस ऊपर साढ़े तेईस नीचे, ये भूमध्य रेखा होती है, ठीक है। ये हमारी टाइमलाइन है जो कहाँ कहाँ से गुजरी है हमारी, मध्य प्रदेश देखिए है ना, कहाँ से, हमारे मध्य प्रदेश के सिंगरौली जिले से निकली है ये वाला एरिया है ना। ये साढ़े बयासी डिग्री है ना, ये ध्यान रखें। हमारा जो टाइम मिनट है दो घंटे आगे पीछे रहता है, है ना, ये ध्यान रखें। अगर हमारा यहाँ पे अलीराजपुर गुजरात में दो घंटे आगे पीछे टाइम मिलेगा हमें, ठीक है, तो ध्यान रखें आप। ये टाइमलाइन हमारी कहाँ से, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश से गुजरी है, उड़ीसा उड़ीसा से, ठीक है। ये हमारी पाल्क जलसंधि है आपकी, है श्रीलंका से लगी हुई है, ठीक है। गल्फ ऑफ मन्नार की पहाड़ियाँ यहाँ पे। कुछ माउंट एवरेस्ट सबसे ऊंची चोटी यहाँ पे नेपाल में स्थित है, हिमालय में है ना। माउंट एवरेस्ट के टू जिसकी ऊंचाई आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस किलोमीटर है, के टू आठ हज़ार छः सौ ग्यारह किलोमीटर है आपकी। ये Bharat की सबसे ऊंची चोटी है, है ना। काराकोरम पर्वत पे है, Bharat में स्थित है। कंचनजंगा आठ हज़ार पाँच सौ छियासी किलोमीटर इसकी ऊंचाई है, ठीक है। हिमालय पर्वत की है हमारी। ये बाकी हमारे काम की नहीं है तो इसको ध्यान रखें।